चलो यार आगे बढ़ते हैं अपने SCM Project के अंदर। और इस वीडियो के अंदर हम लोग बनाने वाले हैं dark एंड light थीम का फीचर कुछ ऐसा। हमारे पास यहाँ पे प्रोजेक्ट है, सिंपली हम लाइट बटन एक हमारे पास होगी, क्लिक करेंगे तो हमारा लाइट थीम हो जाएगा और dark button, वही बटन कन्वर्ट हो जाएगी dark थीम में। और जैसे हम dark थीम पे क्लिक करेंगे हमारा dark थीम हो जाएगा। That means ये बटन टॉगल के लिए एंड ये पूरे नेब बार में रहेगी, कहीं भी आप इसको थीम को चेंज कर सकते हो किसी भी पेज पे हो। ये काम हम लोग करने वाले हैं JavaScript की हेल्प से, क्योंकि ऑब्वियसली बात हम फ्रंट एंड के लिए कोई टेक्नोलॉजी तो यूज़ नहीं कर रहे हैं, कोई हम फ्रेमवर्क नहीं यूज़ कर रहे हैं, ना रिएक्ट यूज़ कर रहे हैं, ना एंगुलर यूज़ कर रहे हैं, ना NextJs यूज़ कर रहे हैं। तो ये सारा काम हम लोग सिंपल प्लेन ओल्ड JavaScript से करने वाले हैं। और यहाँ पे हम यूज़ करेंगे अपने करंट थीम को स्टोर करने के लिए, या जो थीम आपके इस अभी करंट पेज पे चल रही है उस थीम को हम स्टोर करने के लिए यूज़ करेंगे लोकल स्टोरेज। तो स्टेप बाय स्टेप हम लोग यहाँ पे अपने इस वाले website के अंदर इंप्लीमेंट करते हैं जो हम बना रहे हैं SCM। और जो लोग इस वीडियो को डायरेक्टली देख रहे हैं उनको नहीं पता है तो मैं बता दूं कि हम लोग बना रहे थे यहाँ पे Smart Contact Manager, and आप जा करके एक्सेस कर सकते हो, उसकी पूरी प्लेलिस्ट की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। चलो भाई स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले ये पुराना प्रोजेक्ट है इसको हम बंद कर दें, इसकी अभी हमें कोई ज़रूरत नहीं है। एंड ये हमारा प्रोजेक्ट है। एक हमें बटन चाहिए, उस बटन को पूरे नेब बार के अंदर कहीं भी बना सकते हैं, इवन नेब बार के अंदर ही नहीं, आप पूरे पेज के अंदर कहीं बना लो, बट हम ऐसे कॉमन एरिया पे वो बटन बनाएंगे जहाँ पे एक्चुअली वो बटन हमेशा, कोई भी पेज आप नेविगेट करो वो बटन हमेशा परसिस्ट रहे। ऐसा ना हो कि आप अबाउट पेज पे आए गायब हो गए बटन, सर्विसेज पेज के अंदर आए गायब हो गई। तो हम एक ऐसे कॉमन एरिया पे बटन बनाएंगे कि वो किसी भी पेज पे जाओ, irrespective of all the pages, वो बटन हमारी कांस्टेंट रहे। एंड वैसा एरिया हमारे पास है नेब बार, ये नेब बार हमेशा रहेगा। आप किसी पेज पे हो, होम पे हो नेब बार है, अबाउट पे हो नेब बार है, सर्विसेज पे जाओगे नेब बार है, लॉगिन पे जाओगे तब भी नेब बार है, इवन रजिस्टर पे जाओगे तब भी नेब बार है। तो हम यहीं पे कहीं बनाएंगे, हम साइन अप के राइट साइड बना सकते हैं या फिर लॉगिन के लेफ्ट साइड भी बना सकते हैं। चलो भाई बनाते हैं। उसके लिए हमें एक आइकन चाहिए होगा, तो हम लोग ओपन करेंगे, अगेन फ्लैट आइकन्स ओपन कर लेते हैं एक आइकन के लिए, फ्लैट आइकन्स, फ्लैट आइकन्स, एंड यहाँ से आप एक आइकन चूज कर सकते हो यहाँ से। एंड या फिर आप काम कर सकते हो, अगर आपको डायरेक्टली पीएनजी नहीं यूज़ करना तो आप आइकन्स के लिए आप फॉन्ट ऑसम भी यूज़ कर सकते हो, फॉन्ट ऑसम। तो हम फॉन्ट ऑसम, यहाँ पे बहुत सारे फॉन्ट्स आपको मिल जाएंगे, इनको भी आप यूज़ कर सकते हो। मैं बताता हूँ कैसे आपको यूज़ करना है। एंड सिंपली यहाँ पे सर्च पे जाओगे एंड यहाँ पे आप सर्च कर सकते हो, जैसे फॉर एग्जांपल हमें यहाँ लाइट, मैंने सर्च किया तो लाइट से रिलेटेड बहुत सारी, ये देखिए बहुत सारे आइकन आ गए। अब इसमें जो प्रो नहीं है, फ्री वाले हैं, उनको हम लोग यूज़ कर सकते हैं। हम्म, बहुत सारे इसमें प्रो है, बहुत सारे फ्री भी होते हैं। चलो भाई हम देखते हैं यहाँ पे ज़रा dark लिखते हैं, तो ये देखिए, तो इस ये वाला हम फ्री यूज़ कर सकते हैं, सर्कल हाफ स्ट्रोक। बाकी बहुत सारे फ्री होते हैं, बहुत सारे पेड होते हैं, तो पेड वाला प्रो वाला नहीं यूज़ कर सकते, बट इस मून को यूज़ कर सकते हैं, इस मून को यूज़ कर सकते हैं। तो जो फ्री है उसको यूज़ कर सकते हैं। कैसे यूज़ करना है, आ, हमें चाहिए होगी सीडीएन लिंक अपने प्रोजेक्ट के अंदर लगाने के लिए, इन आइकन्स को यूज़ करने के लिए। एग्जैक्टली बहुत ईजी होगा, हम यहाँ पे आएंगे एंड गूगल कर लेंगे, हम लोग गूगल कर लेंगे फॉन्ट ऑसम सीडीएन।
And C D N J S से हम फॉन्ट ऑसम सी डी एन उठा उठा लेंगे। एंड यही है हमारी फॉन्ट ऑसम सी डी एन। हम लोग क्या करते हैं, पूरा लिंक टैग ही कॉपी कर लेते हैं। कॉपी कर लिया और हम अपने प्रोजेक्ट के अंदर आएंगे यहाँ पे एंड ओपन कर लेंगे base base dot H T M L. And इस base dot H T M L में क्योंकि I think ये सी एस ये सी एस एस फाइल है, तो हम base dot H T M L के अंदर, क्योंकि ये जो इसका जो हेडर है, हेड सेक्शन है, ये कॉमन है, तो हम अपने flow byte dot min dot C S S के नीचे यहाँ पे कंट्रोल we या कमांड we से पेस्ट करके चिपका लेंगे भाई। ये देखिए, तो हमारे पास यहाँ पे फॉन्ट ऑसम आ चुका है। ये वाली लिंक है फॉन्ट ऑसम की, चाहो तो आप कमेंट लगा के लिख सकते हो कि ये लिंक है हमारी फॉन्ट ऑसम। नेक्स्ट, अब हमें सिर्फ इन आइकन्स को यूज़ करना है। कैसे यूज़ करना है, आप फॉन्ट ऑसम की वेबसाइट पे चले जाओगे, यहाँ आइकन्स को सर्च सर्च कर करके यूज़ कर लोगे। जैसे फॉर एग्जांपल हम यहाँ पे आ चुके हैं, यहाँ सर्च करेंगे dark, dark, इसको क्लिक करेंगे एंड क्लिक करने के बाद ये जस्ट बता देगा कि एक्चुअली आपको कुछ ये वाला कमांड यूज़ करना है, ये वाला ये वाला टैग यूज़ करना है, I tag है, class F A solid, F A circle, half stroke, ये यूज़ करना है। तो हम इसको कॉपी कर लो, क्लिक करोगे कॉपी हो जाएगा, अदरवाइज इसको आप कॉपी कर लो। एंड इसको हम लोग यूज़ करने वाले हैं अपने प्रोजेक्ट के अंदर। कैसे, हेडर सेक्शन ओपन करिए आप लोग, हेडर सेक्शन, हेडर सेक्शन जो है हमारा नैव बार यहाँ पे, एंड लॉगिन button कहाँ पे है, ये रही लॉगिन button. इस लॉगिन button के जस्ट यहाँ पे ऊपर हम एक और button बना देते हैं, ए एंकर टैग बना दो, अदरवाइज नॉर्मल button है तो नॉर्मल button बना सकते हो, क्योंकि हमें कोई लिंक तो इस पर देनी नहीं है, तो हम नॉर्मल button बनाएंगे। यहाँ पे हम लोग अपना आइकन पेस्ट करेंगे और यहाँ पे लिख देंगे सपोज बाय डिफॉल्ट है light थीम, ठीक है। तो अभी ये हार्ड कोडेड है, कमेंट करके लिख सकते हो कि ये dark light theme button है, सेव कर लीजिए। आ जाएंगे एंड प्रोजेक्ट पे रिफ्रेश करिए भाई, ये देखिए इस तरह से आपको यहाँ पे लाइट बन के आ गया, लाइट लिख के आ गया, और ये जो लाइट है कुछ ऐसा आइकन था वो यहाँ पे दिख रहा है, परफेक्ट। अब क्या कर सकते हो गाइस, अब आप यहाँ पे पूरा सीएसएस वगैरह भी यूज़ कर सकते हो। जैसे फॉर एग्जांपल हम यहाँ पे आते हैं, button पे लगाते हैं क्लास, एंड यहाँ पे क्लास में जैसे फॉर एग्जांपल आपको हल्का सा बीजी ग्रे चाहिए, क्योंकि अभी लाइट थीम पे हल्का जो हम हमें चाहिए वो एट, हल्का सा हमें बस कुछ ऐसा ही बैकग्राउंड चाहिए ऐसा। एंड पैडिंग एक्स हम दे देते हैं तीन, पैडिंग वाई हम देते हैं दो, एंड राउंडेड हमें चाहिए। देखते हैं भाई, ये देखिए कुछ ऐसे button है, चाहो तो आप हल्का सा और कर दो इसको, इसको कर दो यार टू हंड्रेड, तो ये हल्का सा और कम ग्रेस हो जाएगा कुछ ऐसा, ठीक है। हाँ, अब हम इस पर क्लिक करके हम लोग थीम वगैरह चेंज कर सकते हैं, बट ऑब्वियसली बात इसकी इसकी फंक्शनैलिटी हमें लिखनी पड़ेगी। एक चीज़ हमें और देखना ध्यान देना होगा इसकी, हम लोग इस button को दिखा तो रहे हैं बट light थीम पे भी दिखा रहे हैं। अगर हमें dark थीम पे दिखाना होगा तब हम क्या करेंगे, उसके लिए हमें यहाँ पे ऑब्वियसली बात है अगर dark थीम पे आप दिखा रहे हो तो हमें यहाँ पे dark प्रीफिक्स यूज़ करना पड़ेगा। ये जो सी एस एस है dark कोलन, ये जो प्रीफिक्स dark यूज़ करते हो अपने सी एस एस के अंदर, वो सी एस एस एग्जीक्यूट होती है, चलती है dark थीम पे, तो यहाँ पे हमें आके लिखना पड़ेगा। But I think dark theme पे भी ये सही रहेगी।
dark theme पे सही रहेगी। अभी हम मैनुअली dark थीम चेंज करके देख लेते हैं यार। हम लोग अपने बेस में चलते हैं और यहाँ पे हम लोग कर देते हैं dark, तो हमारी पूरी वेबसाइट की लिंक dark हो जाएगी। एंड dark थीम पे कुछ ऐसे दिख रही है, तो मैं कहूँगा यार ठीक तो नहीं है, it's not good looking good. So हम क्या करेंगे, और ऐप बार के अंदर आएंगे एंड dark थीम पे हल्का सा button चेंज करेंगे, button का बैकग्राउंड वगैरह चेंज कर लेंगे, हमारा काम हो जाएगा। तो button गई कहाँ भाई, ठीक है, नहीं ऊपर आ जाओ, ऊपर आ जाओ, ये रही। यहाँ पे हम कहेंगे अगर हमारा dark थीम है तो पहले तो हम टेक्स्ट वाइट, टेक्स्ट क्या है भाई इसमें, टेक्स्ट को हम ब्लैक ही रखेंगे। देखते हैं भाई, रिफ्रेश कर दो, यस, तो कुछ ऐसा है, बट ये भी अच्छा नहीं लग रहा है क्योंकि dark थीम पे हमारा बैकग्राउंड भी वाइट हो जा रहा है। तो हम कहेंगे dark थीम पे हमारा बैकग्राउंड जो है हल्का ग्रे ही रहेगा, बट कम, हल्का कम ग्रे रहेगा। सिक्स पे कर देते हैं और टेक्स्ट वाइट ही रहेगा क्योंकि ऑब्वियसली बात बैकग्राउंड dark है तो टेक्स्ट वाइट रहेगा। रिफ्रेश करेंगे, यस, अब ठीक है। तो dark थीम पे कुछ ऐसा दिखेगा, light थीम पे तो जैसा पहले था वैसा दिखेगा। हाँ, let's do, हम मैनुअली इसको अभी सेट कर देते हैं, इसको light कर देते हैं एंड आके दोबारा से रिफ्रेश करते हैं, ये देखिए। सो अभी हमारी button बन चुकी है, बस हम इसके आइकन को चेंज करेंगे। आइकन को चेंज करने के लिए हम यूज़ करेंगे यहाँ पे एक स्पैन। कहाँ पे हम लोग यहाँ पे यूज़ कर लेते हैं एक स्पैन अपने button के अंदर, ये रही button. तो इस स्पैन को हम लोग यहाँ पे, ये देखिए, हम क्या करेंगे, हम अगेन एग्जैक्टली हम लोगों ने क्या किया, बहुत सिंपल सी बात है कि हमारा जो button है उस button के अंदर एक आई है, उस आई के अंदर आइकन रखा हुआ है और एक स्पैन है उसके अंदर टेक्स्ट रखा हुआ है। तो हमें जब उस button के टेक्स्ट को चेंज करना होगा तो हम button को टारगेट करेंगे और button के अंदर जो स्पैन है उसके टेक्स्ट को चेंज कर देंगे, सिंपल सी बात है। एंड इस button को हम आईडी देते हैं, आईडी देते हैं थीम चेंज button. मैं अंडरस्कोर यूज़ कर रहा हूँ जिससे हम एक बार में सेलेक्ट कर लें इस button को, ठीक है, डबल क्लिक करके आप सेलेक्ट कर सकते हो। तो हमने एक थीम चेंज button बना रखी है। अब हम इस थीम चेंज button पे इवेंट लगाएंगे कि भैया जैसे आप क्लिक करो हमारा थीम चेंज हो जाए। तो हम कुछ ऐसा करने वाले हैं। ओके, हमारे पास button रेडी है। अब आप किसी भी पेज पे जाते हो button रेडी है। अब हमें प्रिपेयर करना है Javascript की, भैया हम Javascript लिखने वाले हैं एंड Javascript का कोड हर पेज पे एग्जीक्यूट होगा क्योंकि हर पेज पे थीम चेंज करने वाले हैं। सो हम क्या करेंगे, हम स्टैटिक के अंदर आएंगे और यहाँ पे हम एक फोल्डर बना लेंगे जिसका नाम होगा JS एंड JS के अंदर हम एक फाइल बनाएंगे जिसका नाम होगा script.js और ये फाइल गाइज हाँ एग्जीक्यूट होगी हर पेज के अंदर। जो भी पेज आप ओपन करोगे ये फाइल एग्जीक्यूट होने वाली है। हाँ मैं लिख देता हूँ यहाँ पे हल्का सा कंसोल डॉट लॉग और मैं यहाँ लिखूंगा script loaded, as simple as that. और इस स्क्रिप्ट को हम लोग लोड करते हैं अपने बेस के अंदर। बेस के अंदर लोड कर देंगे तो हर जगह आ जाएगी बेस के अंदर। तो ये देखो नॉर्मल हमारे पास स्क्रिप्ट लगी फ्लो बाइट की। फ्लो बाइट, हम फ्लो बाइट के नीचे आएंगे और यहाँ पे हम लोग स्क्रिप्ट टैग यूज़ करेंगे। Script tag and script tag में हम लोग यूज़ करेंगे डेटा T H S R C S R C and हमें लिंक देनी है तो हम एट द रेट फिर ब्रेसेस एंड then हम यहाँ पे स्क्रिप्ट, क्योंकि हम लोग स्टैटिक फोल्डर को डायरेक्टली एक्सेस कर सकते हैं तो स्टैटिक के अंदर हमारा जेएस फोल्डर है, तो हम लिखेंगे जेएस एंड जेएस के अंदर हमारे पास क्या है, स्क्रिप्ट डॉट जेएस। सेव कर लीजिए एंड लेट्स फाइंड आउट कि ये वाली स्क्रिप्ट चल रही है कि नहीं चल रही है। तो हम लोग रिफ्रेश कर दें एंड कंसोल ओपन कर दें एंड कंसोल पे चलते हैं। तो आप देखोगे स्क्रिप्ट लोडेड आपको दिख रहा होगा I think. Let's find out कि दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है। हाँ यस, सो आपको दिख रहा है। एक बार मैं फिर से रिफ्रेश कर दूँ, ये देखिए स्क्रिप्ट लोडेड और ये आ रही है पहली लाइन से, स्क्रिप्ट डॉट जेएस के पहली लाइन से, ठीक है। तो अब मैं यहाँ पे कंसोल ओपन करूँगा क्योंकि हमें बहुत सारा काम करना है, बहुत सारी कोडिंग करनी, बहुत सारा काम करना है। मैं क्या करूँगा यार, देखो हमें लॉजिक यहाँ पे यूज़ करना पड़ेगा एंड लॉजिक का काम, लॉजिक से ही हम क्या करेंगे, थीम को सेट करेंगे और थीम को लोड करेंगे। सबसे पहले एक वेरिएबल लेंगे हम यहाँ पे, हाँ let current theme, current theme by default null, या फिर बाय डिफॉल्ट सपोज आपकी करंट थीम है जो है वो dark है, या फिर आप बाय डिफॉल्ट जो थीम है उसको अगर आपने सेव कर रखा है लोकल स्टोरेज के अंदर तो वहाँ से हम लोग फेच कर लेंगे। कैसे फेच करेंगे समझिएगा बात को। हम क्या करेंगे, इसको सबसे पहले हम करंट थीम और बाय डिफॉल्ट क्या कर देते हैं, बाय डिफॉल्ट लाइट कर दो करंट थीम, ठीक है। एक वेरिएबल मैंने यहाँ पे यूज़ कर लिया एंड हम क्या करेंगे, एक फंक्शन ऑब्वियसली बनाएंगे, चेंज थीम नामक एक फंक्शन बनाएंगे, बट अभी इसको हम कंप्लीट करेंगे, ये टू डू में है तो हम यहाँ पे इसको कंप्लीट करेंगे एंड इस फंक्शन को कॉल करके हम लोग थीम को चेंज करेंगे। लेकिन दो फंक्शन हम और इंपॉर्टेंट बनाएंगे। सबसे पहला एक फंक्शन बनाएंगे set theme to local storage, local storage एक फंक्शन बनाएंगे जो हमारे थीम को लोकल स्टोरेज में सेट कर रहा हो, जो हम थीम उसको दें। दूसरा हम बनाएंगे यहाँ get theme from local storage. अब लोकल स्टोरेज नहीं पता तो मैं थोड़ा सा ब्राउजर में आके आपको समझा दे रहा हूँ, ठीक है। देखो लोकल स्टोरेज एक स्टोरेज है जो डेटा को स्टोर करता है एंड उसका ऑब्जेक्ट आपके पास अवेलेबल होता है। देखिए लोकल स्टोरेज डॉट आप सेट आइटम यूज कर सकते हो एंड सेट आइटम में आप दो चीज़ दे सकते हो, की एंड वैल्यू। तो अगर आपको थीम सेट करना है तो आप यहाँ पे थीम लिख दो एंड थीम की वैल्यू लिख दो, मैंने कहा dark, एंटर कर दिया। तो अब हमारे पास लोकल स्टोरेज के अंदर एक थीम की और dark वैल्यू से एक की वैल्यू पेयर आ चुका है। मैं दिखाता हूँ आपको, ये देखिए, ठीक है। सो इस तरह से हम क्या करेंगे, डेटा को चेंज करेंगे। कह सकते हैं एक तरीका, it is a kind of object जिसके अंदर की वैल्यू पेयर हम लोगों ने स्टोर कर लिया थीम dark. बाद में इसकी वैल्यू चेंज कर सकते हैं, थीम की वैल्यू लाइट कर सकते हैं। तो ये स्टोर्ड रहेगा जब तक आप क्लियर ना कर दो आपकी वेबसाइट के लिए। ये देखो आपकी वेबसाइट के लिए, तो हम यहीं पे काम करने वाले हैं। परफेक्ट। तो हम क्या करेंगे, हम सबसे पहले सेट करते हैं थीम को। तो हम यहाँ पे एक फंक्शन डालते हैं, फंक्शन सेट थीम, और मैंने यहाँ पे थीम ले लिया। हल्का सा फॉन्ट और बढ़ा दो, ये देखिए। एंड हम क्या करेंगे, local storage dot set theme और थीम में अपना थीम पास कर देंगे। अब इसका काम देखो गाइस, इसका काम ये है कि अगर आपने थीम में dark पास कर दिया तो लोकल स्टोरेज में थीम सेट हो जाएगी dark. सेट थीम में अगर आपने यहाँ पे लाइट पास कर दिया तो थीम जो सेट हो जाएगी वो लाइट थीम सेट हो जाएगी।
और ये सेट कहाँ हो रही है, ये एक्चुअली आपके लोकल स्टोरेज में सेट होगी, यहाँ पे सेट हो जाएगी। ओके नाउ अब हम क्या करेंगे, अब हम गेट करेंगे, एक फंक्शन बनाएंगे जो क्या कर रहा होगा, थीम को गेट कर रहा होगा डेटा लोकल स्टोरेज से, नॉट डेटाबेस। हम यहाँ पे function get theme, exactly get theme, and हम यहाँ पे क्या करेंगे, हम local storage dot get item simply हम रिटर्न कर देंगे local storage dot get item and हम थीम को रिटर्न कर देंगे। ये देखो simple as simple as that. हमने क्या किया, local storage dot get item और थीम की की पास की है, तो थीम की जो भी वैल्यू होगी वो मिल जाएगी आपको। अब यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें समझिए, हो सकता है थीम ना सेट हो, ना लाए, तो हम क्या करेंगे, बाय डिफॉल्ट हम dark या light थीम भेज देंगे। तो हम इसको एक वेरिएबल के अंदर डालते हैं, हम लोग यहाँ लेते हैं एक वेरिएबल ले लो, लेट थीम, ये देखिए, तो हम कहेंगे थीम को हम तभी रिटर्न करेंगे जब ये नल नहीं होगा, या फिर अगर थीम नल है तो हम कुछ बाय डिफॉल्ट थीम रिटर्न करेंगे, अदरवाइज हम ये वाली थीम रिटर्न करेंगे। तो आप यहाँ पे एक इफ लगा सकते हो, if theme is null, या आप उल्टा लगा सकते हो कि अगर थीम में कुछ है तो हम रिटर्न कर देंगे थीम को, एल्स हम कोई dark थीम रिटर्न करेंगे, light थीम रिटर्न करेंगे। और ये वाला अब रिटर्न का कोई मतलब नहीं है, ये देखिए। तो सिंपल सी कहानी है कि अगर थीम में कुछ है, नल नहीं है, कोई स्ट्रिंग है, तो हम थीम को रिटर्न कर देंगे, एल्स हम light को रिटर्न कर देंगे। सेम इसको आप टर्नरी ऑपरेटर से भी कर सकते थे, जैसे फॉर एग्जांपल आप यहाँ रिटर्न लिख देते, हम कहेंगे अगर थीम में कुछ है तो हमारे पास थीम आएगा, अदरवाइज light थीम आएगा। एक लाइन में भी कर सकते थे, आपकी मर्जी जैसे आपको करना कर लीजिए। तो हमारे पास दो इंपॉर्टेंट फंक्शंस बन चुके हैं, क्या, एक सेट थीम, हम सेट थीम कॉल करके अपने लोकल स्टोरेज में डेटा को सेट कर सकते हैं थीम को, एंड गेट थीम कॉल करके हम डेटा को लोकल स्टोरेज से निकाल सकते हैं। परफेक्ट। मेन जब आपका कह सकते हो जब आपका पहली बार स्क्रिप्ट चलेगी तो उस समय हमें ये चेक करना पड़ेगा, गेट थीम निकालना पड़ेगा, ठीक है। सो हम क्या करेंगे, अब हम करंट थीम को light थीम नहीं करेंगे, जो डेटाबेस के अंदर light थीम होगा या जो डेटाबेस के अंदर करंट थीम होगा उसको हम यूज करेंगे। तो हम यहाँ पे आएंगे एंड यहाँ पे हम कॉल कर लेंगे गेट थीम, गेट थीम, ठीक है, गेट थीम कॉल हो गया। एक चीज़ और है गाइस, एक चीज़ हमें और ध्यान देना होगा यहाँ पे कि अगर यहाँ पे आप गेट थीम कॉल कर लोगे तो ये फंक्शन हमने बाद में बना रखा है, तो पहले एरर आ सकती है, ठीक है, पहले एरर आ सकती है। देखिए मैं दिखाता हूँ आपको, मैंने सेव किया एंड लेट्स सी, रिफ्रेश करते हैं, ठीक है, कोई इशू नहीं I think, हाँ ठीक है, ठीक है। एक बार हम यहाँ पे लॉक करते हैं, करंट थीम को लॉक करते हैं, कंसोल डॉट लॉग, देखते हैं करंट थीम में क्या डेटा आ रहा है, और अगर आ रहा है तो ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। करंट थीम में dark आ रहा है, परफेक्ट, तो dark थीम हमारे लोकल स्टोरेज में सेट है। अगर मैं लोकल स्टोरेज को क्लियर कर दूं, लोकल स्टोरेज को डॉट क्लियर कर दे रहा हूं, और इसका मतलब अब हमारा करंट थीम आना चाहिए light, और जो कि आ रहा है, that means ठीक है, परफेक्टली काम हो रहा है हमारा, परफेक्टली काम हो रहा है। तो हमें करंट थीम में करंट थीम मिल जा रहा है। अब हम क्या करेंगे, एक चीज़ मैं और करूंगा गाइस, मैं क्या करूंगा, जब हमें करंट थीम मिल जा रहा है तो हम क्या करेंगे, चेंज थीम कॉल करेंगे, और अपना करंट थीम पास कर देंगे। हालांकि चेंज थीम के अंदर अभी मैंने कुछ लिखा नहीं है, बट इनिशियली ये अपने आप चलेगा। उसके बाद ये, हाँ, ये इनिशियली चलेगा अपने आप, इनिशियली या इनिशियल, इनिशियली चेंज थीम अपने आप कॉल हो जाएगा। मतलब कहने का मतलब जैसे ही स्क्रिप्ट चलेगी गेट थीम निकलेगा, करंट थीम में आ जाएगा, current theme, then change theme call होगा, और ये जो करंट थीम आया है उस थीम को चेंज करके और आपके स्क्रीन पे, मतलब आपका जो पूरा website है उस थीम में चालू हो जाएगा, वो थीम आपको दिखने लगेगी। नेक्स्ट, अब हम इसके अंदर आते हैं और यहाँ पे हमें बहुत सारी चीज़ करनी है। चेंज थीम क्या करेगा, चेंज थीम को हम करंट थीम पास कर रहे हैं, चेंज थीम को हम करंट थीम पास कर रहे हैं। That means आपने यहाँ से dark पास किया तो यहाँ पे dark आ जाएगा। इवन आपको ये पास करने की जरूरत ही नहीं है क्योंकि आपका वेरिएबल डायरेक्टली एक्सेसिबल है, ये वाला वेरिएबल डायरेक्टली एक्सेसिबल है, तो आप यहाँ पे करंट थीम को डायरेक्टली एक्सेस कर सकते हो। चाहो तो आप प्रिंट करके देख भी सकते हो, आपने डायरेक्टली करंट थीम को एक्सेस कर रखा है, तो आप देखोगे ये देखिए लाइट प्रिंट हो रहा है नाइन्थ लाइन से, नाइन्थ लाइन से मतलब यहाँ से राइट प्रिंट। तो करंट थीम डायरेक्टली एक्सेस हो सकता है, आपको फंक्शन के पैरामीटर पास करने की जरूरत नहीं। अब हमारे पास करंट थीम है, हम क्या करेंगे, हम करंट थीम को सबसे पहले स्टेप में सेट करेंगे टू वेब पेज, और इस करंट थीम को सेट करने के लिए हमें क्या करना है, हमें इस एचटीएमएल के अंदर, किस एचटीएमएल के अंदर, हमें इस एचटीएमएल टैग के अंदर यहाँ पे क्लास ऐड करना है, इसको लाइट, ठीक है, या लाइट या dark अपने हिसाब से ऐड करना है। तो हम वही काम करेंगे, हम जो करंट थीम में क्लास रखी है उसको सेट करेंगे कैसे, हम लिखेंगे डॉक्यूमेंट डॉट क्वेरी सेलेक्टर और हम यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे एचटीएमएल को, और हम डॉट डॉट क्लास लिस्ट, उसकी पूरी क्लास की लिस्ट निकालेंगे एंड इसमें ऐड कर सकते हैं, बिल्कुल इस क्लास लिस्ट में हम ऐड कर सकते हैं करंट थीम को। देखिए तो इस एचटीएमएल के अंदर जितनी भी क्लासेस होंगी, हम एक क्लास हम उस लिस्ट के अंदर और कर, ऐड कर देंगे करंट थीम। तो अगर इसमें dark है तो dark ऐड हो जाएगा, लाइट है तो लाइट ऐड हो जाएगा। सेव करते हैं जरा एंड let's see, ये देखिए, सो अभी हमारे पास लाइट ऐड हो चुका है। लाइट आ, एक काम करते हैं, हम लोग ज़रा सेट करते हैं, आप यहाँ पे ज़रा सेट कर देते हैं local storage dot set item, और हम जो थीम की वैल्यू है वो मैं सेट करने जा रहा हूँ dark, ठीक है। सो मैं यहाँ पे dark, ठीक है, एंड अगर मैं रिफ्रेश करता हूँ तो आप देखोगे ये देखिए dark थीम अपने आप से अप्लाई हो चुका है। ये इसी से हुआ है, इस वाली लाइन से। तो ये एक्चुअली सेट कर रहा है dark और लाइट थीम आपके एचटीएमएल पे। बस कैसे सेट कर रहा है, एचटीएमएल पे क्लास ऐड कर रहा है करंट थीम वाला। परफेक्ट। नेक्स्ट आते हैं, अब हमें क्या कर रहा है, हमें क्योंकि इनिशियली तो सेट हो जाएगा, इनिशियली तो सेट हो जाएगा, बट हम चाहते हैं इस बटन पे क्लिक करें तब भी वो टॉगल हो, चेंज हो क्लास। उसके लिए मैं क्या करूंगा, यहाँ पे मैं एक लिसनर लगाऊंगा, ठीक है, सेट the listener.
To change theme button. मैं कमेंट इसलिए लिख रहा हूँ जिससे कि आप समझ जाओ एक्चुअली काम क्या हो रहा है। सो, आप देखोगे ये हमारा सजेस्ट कर रहा है को पायलट, बट हम खुद से लिखेंगे। हम सबसे पहले अपनी बटन को, बटन का ऑब्जेक्ट सेलेक्ट करेंगे, document dot get element by ID, चाहे आप डॉक्यूमेंट डॉट क्वेरी सेलेक्टर, और हम अपनी बटन का सेलेक्टर पास कर देंगे जो कि है और change theme button, change theme button. एक बार आईडी देख लेते हैं जो हमने बना रखा है नैब बार के अंदर, ये रही आईडी, थीम चेंज बटन है, not change theme button. यहाँ पे आएंगे एंड हम थीम चेंज बटन दे देंगे। Then इस बटन को डायरेक्टली हम लोग स्टोर कर लेते हैं यार एक वेरिएबल के अंदर, कॉन्स्ट चेंज थीम बटन, जिससे कि हम इसको यूज करेंगे। क्यों? क्योंकि इसके टेक्स्ट को हम लोग बदलेंगे। तो चेंज थीम बटन हमने उसका रेफरेंस रख लिया। अब हम इस पे लगाएंगे लिसनर। कैसे? Change theme button dot add listener, add event listener, and again भाई ठीक है हमारा लिसनर चालू है। ये देखिए चेंज थीम बटन, हमने अपने बटन पे एक ऐड इवेंट लिसनर ऐड किया। कौन सा? क्लिक इवेंट ऐड किया। जैसे आप क्लिक करोगे ना इस बटन पे तो ये वाला फंक्शन, ये वाला कॉलबैक फंक्शन चलेगा। और कॉलबैक फंक्शन के अंदर आप कुछ भी लिख सकते हो। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ बटन क्लिक्ड, बस चेक करने के लिए, ठीक है, सॉरी, ठीक है, क्या लिख देते हैं, change theme button click, change theme button click, change theme button click, and event ले लेते हैं। अगर हमें कुछ करना हो तो इवेंट का यूज़ करेंगे। अब हम टेस्ट करते हैं जरा। मैंने रिफ्रेश मार दिया, बटन को क्लिक करते हैं, ये देखिए change theme button click, that means कि हमारा बटन प्रॉपरली चल रहा है। अब करना क्या हमें, हमें ये करना है गाइस कि यहाँ पे बटन तो क्लिक हो रहा, हो रहा है, बट हमें ये देखना है कि अगर हमारा करंट थीम dark है तो हमें लाइट में उसको चेंज करना है, और अगर लाइट है तो उसको dark में थीम करना है। तो हम वही काम करेंगे। हम देखिए, हम चेक करेंगे इफ अगर जो हमारा करंट थीम है वो dark है, इसका मतलब अब हमें यहाँ पे थीम को लाइट करना है। क्या? थीम को लाइट करना है। एल्स इसका मतलब हमारा जो थीम है वो ऑलरेडी लाइट है तो हमें dark करना है। ठीक है, कैसे करेंगे? ऑब्वियसली बात, हमारे पास एक फंक्शन है सेट, सेट थीम, और हम यहाँ पे लाइट पास कर देंगे तो हमारा थीम हमारे लोकल स्टोर में लाइट सेट हो जाएगा। नेक्स्ट, ऑब्वियसली बात है, एक चीज़ हमें और करनी है, करंट थीम को भी हमें लाइट करनी, तो एक, एक काम करते हैं, हम नॉर्मल करंट थीम को ही लाइट कर देते हैं। करंट थीम को हमने कर दिया लाइट, करंट थीम को हमने कर दिया लाइट, एंड ठीक है। और यहाँ एल्स में हम क्या कर देंगे, करंट थीम को हम कर देंगे dark, और ये स्ट्रिंग है तो स्ट्रिंग में करो ना यार, और यहाँ भी हम स्ट्रिंग के अंदर कर देंगे। इतना समझ में आया? परफेक्ट। नेक्स्ट, अब हम इस इफ के बाहर आएंगे तो यहाँ पे हमारा थीम चेंज हो चुका है, और थीम चेंज हो चुका है तो हम क्या करेंगे, हम थीम चेंज हो चुका। एग्जैक्टली हमारे करंट थीम की वैल्यू तो चेंज हुई, बट हमारे अभी लोकल स्टोर में भी वही है और हमारे website पे भी वही दिख रही है। तो हम यहाँ पे लोकल स्टोर में अपडेट करेंगे। अब लोकल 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 स्टोरेज में अपडेट करेंगे। कैसे? हम कॉल करेंगे यहाँ चेंज थीम, और चेंज थीम नहीं कॉल करेंगे, सेट थीम कॉल करेंगे, सेट थीम, और यहाँ पास कर देंगे करंट थीम। अब हमारे चेंज हो गई ये थीम हमारे लोकल स्टोरेज के अंदर। नेक्स्ट, ठीक है, अब लोकल स्टोरेज के अंदर चेंज हो गई। अब हमें क्या करना है, हमें अपनी website पे भी चेंज करना है। That means हमें जो पुरानी थीम थी उसको हटानी है। That means हमें अपने एचटीएमएल से वो क्लास हटानी है और नई थीम लगानी है, नई क्लास लगानी है। तो हम कहेंगे ओके ओके ठीक है, हम कहें डॉक्यूमेंट, डॉक्यूमेंट सॉरी ये क्या लिख दिया भाई, डॉक्यूमेंट डॉट क्वेरी सेलेक्टर, और हम एचटीएमएल को फिर से टारगेट करेंगे, HTML dot class list dot remove, current theme को नहीं रिमूव करेंगे। और हम क्या करते हैं, रिमूव करंट थीम को नहीं कर सकते, और हमें ऐड कर लो, पहले पहले आप ऐड कर लो, डॉट ऐड कर लो करंट थीम को। नेक्स्ट चेंज करने से पहले जब आप button क्लिक किया आपने, उस समय ही मैं क्या करूंगा, रिमूव कर दूंगा। यहाँ डॉक्यूमेंट डॉट क्वेरी सेलेक्टर और H T M L sorry dot class list dot remove current theme. Exactly, तो ये क्या किया, ये मैंने करंट थीम को रिमूव किया है, रिमूव the current theme, और ये मैंने क्या किया, ये किया है सेट the current theme. और बीच में इतना करने में अगर टाइम लग रहा है ना इस इसका मतलब कि ये प्रोसेस थोड़ा स्लो होगा, तो आपको दिखेगा, डिले आएगा। तो आप क्या कर सकते हो, यहाँ पे ओल्ड थीम ले सकते हो बैकअप के लिए, मतलब ये काम आप एक साथ कर सकते थे, ठीक है, ये काम आप एक साथ कर सकते थे, दोनों तरीका मैं बता दे रहा हूँ, यहाँ पे कर सकते थे। बट हम क्या करेंगे, अब हम यहाँ पे एक वेरिएबल ले लेंगे कॉन्स्ट ओल्ड थीम, और ओल्ड थीम अभी जो करंट थीम है वो हमारी ओल्ड थीम थोड़ी देर बाद बनेगी, तो इसलिए मैंने ओल्ड थीम नाम के एक वेरिएबल में इसको स्टोर कर लिया, सॉरी स्टोर कर लिया। नेक्स्ट आएंगे और यहाँ पे रिमूव करेंगे हमारी ओल्ड थीम को, ठीक है। तो आप एक साथ भी कर सकते थे इसको, एक वेरिएबल में भी या एक फंक्शन में अलग से भी आप रख सकते हो, मैं बताऊंगा कैसे रख सकते हो। तो ये काम हो जाएगा। एक बार हम लोग वेरीफाई कर लेते हैं। आप जैसे button पे क्लिक करोगे तो करंट थीम की वैल्यू है, सपोज dark है तो वो dark चली जाएगी ओल्ड थीम के अंदर, और यहाँ पे एक लॉग आएगा चेंज द थीम. उसके बाद अगर थीम dark है तो अब करंट थीम की वैल्यू light हो जाएगी, बट ओल्ड में अभी भी dark रखी होगी। नेक्स्ट हमारे लोकल स्टोर में अपडेट होगी, उसके बाद रिमूव हो जाएगा ओल्ड थीम, मतलब वो dark था तो वो रिमूव हो चुका होगा और light थीम हमारे पास आ चुका होगा। सेव करते हैं जरा, let's refresh and yes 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 yes, आपका देखिए परफेक्टली काम हो रहा है। और अब हम लोग प्रॉपरली यहाँ से थीम को बदल पा रहे हैं।
थीम को बदल पा रहे हैं प्रॉपरली। ठीक है, हम इस टेक्स्ट को भी अगर चाहें चेंज करना तो इस टेक्स्ट को भी चेंज कर सकते हैं कि अगर अभी dark थीम है तो ये लाइट दिख रहा है और लाइट है तो dark दिखे। कैसे? देखिए हम क्या करेंगे, हम लोग यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे हम लोग टेक्स्ट भी चेंज करेंगे, change the text of button. तो हम करंट button को टारगेट करेंगे। कैसे? हाँ, current button, current button dot query selector और उसका जो स्पैन है वो टारगेट करेंगे डॉट, फिर हम यहाँ पे टेक्स्ट कंटेंट एंड उसमें हम करंट थीम डाल देंगे बस। अब जो अगर मैं रिफ्रेश करता हूँ तो अभी dark है, ठीक है, लाइट है, dark है, लाइट है, dark है, लाइट है, dark, ठीक है। तो ये जो थीम है वही दिखा रहा है, बस हम, बट हमें उल्टा दिखाना है। तो हम यहाँ पे एक लगा देते हैं, अगर करंट थीम की वैल्यू लाइट है तो हमें dark दिखाना है, तो हम यहाँ पे dark दिखाएंगे, एल्स मैं लाइट दिखाऊंगा। सेव कर लीजिए। तो आप देखो अभी लाइट है, dark light dark. इनिशियली ये चीज़ नहीं हो रही, ये button क्लिक करने पे ही हो रही है। तो इसको हम बाहर रख दो, क्योंकि एक बार तो ये फंक्शन चल ही रहा ना, तो आप एक बार फंक्शन चल रहा है तो इसको आप बाहर भी कॉल कर सकते हो। सेव करेंगे एंड let's see, ठीक है। सो मैंने रिफ्रेश कर दिया और कुछ गड़बड़ हो गया। ओके, गड़बड़ ये हो गया कि हम चेंज थीम button को ऊपर हमने यूज़ कर लिया, इसे हमें आ, नीचे यूज़ करनी है। जब हमने गेट किया उसके बाद यूज़ करना है। सेव करेंगे एंड रिफ्रेश करेंगे, ये देखिए। एंड इनिशियली अगर आपका थीम लाइट है तो हम इसको dark कर सकते हैं और dark है तो लाइट कर सकते हैं। तो हमारा टेक्स्ट भी बहुत आसानी से चेंज हो रहा है। परफेक्ट। अब इसमें से आप देख सकते हो कि अगर कोई पार्ट रिपीट कर रहा है तो उसको आप एक फंक्शन बना लो। जैसे फॉर एग्जांपल हम इनिशियली हम लोग को ये क्लास ऐड करना पड़ रहा है एंड ये दो चीज़ करनी पड़ रही है, ठीक है, क्लास और सो, हम लोग क्या कर सकते हैं इस चीज़ के लिए एक मेथड बना सकते हैं यहाँ पे, change current page theme function change page theme, और हम यहाँ पे थीम पास कर सकते हैं जो भी थीम है। अब पेज थीम के अंदर क्या ऑब्वियसली बात चेंज करना है हमें। सबसे पहले मैं क्या करूँगा, ऑब्वियसली बात है, हम जो थीम आपने पास किया है उस थीम, ये तीनों लाइन हम कट कर लेंगे एंड इस तीनों लाइन को हम इस पेज के अंदर कर देंगे, ठीक है। मतलब जब page theme change page theme call हो रहा है तो लोकल स्टोरेज के अंदर डेटा सेट कर रहे हैं हम, क्वेरी सिलेक्टर से एचटीएमएल वाले पुराने को रिमूव कर रहे हैं। तो पुराना वाला जो कोड है, ये पुराने थीम वाला कोड, इस पुराने थीम वाले कोड को हम अब यहाँ यूज़ कर सकते हैं। I think एक चीज़ हमें गाइस देखनी पड़ेगी यहाँ पे, कि ओल्ड थीम क्या है और न्यू थीम क्या है, क्योंकि हम लोग को रिमूव भी करना है थीम को, ठीक है। सो button क्लिक करने से पहले अगर थीम कॉल कर रहे हैं, ठीक है, तो मैं क्या करता हूँ, मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ पे एक वेरिएबल ले लूँगा ओल्ड थीम का, ठीक, ओल्ड थीम का वेरिएबल लूँगा। That means अगर आप चेंज पेज कर रहे हो तो आपको नया थीम पास करना है एंड ओल्ड थीम पास करना है। ओल्ड थीम तो यहाँ पे रिमूव हो जाएगा और हम थीम को सेट कर देंगे यहाँ पे। एंड और कहीं है, हाँ, इफ थीम इज लाइट तो लाइट dark आ जाएगा, ठीक है। अब देखो इसको हमें कैसे यूज़ करना है। हमारे पास चेंज पेज थीम है हमारे पास, ठीक है, चेंज पेज थीम है। हम जैसे ही वेब पेज स्टार्ट होगा तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, पेज या चेंज पेज थीम कॉल करेंगे और हम करंट थीम पास कर देंगे, नया वाला थीम है एंड पुराना भी थीम हम इसी को पास कर देंगे। परफेक्ट, that means इसी को रिमूव करेगा, इसी को ये ऐड भी कर देगा। परफेक्ट। उसके बाद क्या होगा, यहाँ पे, यहाँ पे ये होगा एग्जैक्टली वही चीज़ हम करेंगे। इस बार हम ओल्ड थीम को करंट थीम बना देंगे एग्जैक्टली वैसे ही। एंड यहाँ पे जब थीम की वैल्यू चेंज हो जाएगी हमारे पास ओल्ड थीम होगा और करंट थीम होगा। जैसे ही बाहर आएंगे हम again change page theme call कर लेंगे और यहाँ पे करंट थीम और ओल्ड थीम पास कर देंगे, बस, और कुछ करने की जरूरत नहीं है। ये हमारा पेज चेंज भी हो जाएगा, button भी चेंज हो जाएगी, सब चीज़ चेंज हो जाएगा। रिफ्रेश करो, आई थिंक हाँ कुछ गड़बड़ हो रहा है, लेट्स फाइंड आउट क्या गड़बड़ हो रहा है। ठीक है, change theme button is not defined 52 lines पे, 52 लाइंस पे, ओके। ये button इसका रेफरेंस हमें मिल नहीं रहा, तो button का रेफरेंस भी हमें यहाँ पे चाहिए होगा यार, इस वाले पेज के अंदर button का रेफरेंस भी चाहिए होगा इसका। सो ओके, button का रेफरेंस चाहिए होगा, तो मैं क्या करता हूँ, directly document dot query selector dot, बस डायरेक्टली आप यहाँ पे hash theme change button pass कर दो, ऊपर वाला theme change pass, theme change button pass कर दो, सेव कर लो। यस, परफेक्ट काम हो रहा है। इनिशियली भी जो थीम होगा वो आ जाएगा, ठीक है, ठीक है। सो इस हिसाब से हम लोग को काम करना होगा। बाकी अगर कहीं डिले आ रहा है तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि किस वजह से डिले आ रहा है एंड आप फिर उसको सही कर सकते हो। तो ये चेंज पेज थीम क्या कर रहा है, ये आ, पुराने थीम को हटा रहा है एंड नए थीम को ऐड कर रहा है। तो जब भी हमें पुराने थीम को हटाना है, नए थीम को लाना है, तो हम यहाँ पे ये चीज़ यूज़ करेंगे, ठीक है, ये वाला फंक्शन यूज़ करेंगे। एंड जो हमारा चेंज थीम वाला फंक्शन है ये क्या कर रहा है, ये एग्जैक्टली हमारे सबसे पहले ये इनिशियल जो भी है करंट थीम को उसको सेट कर रहा है एंड उसके बाद ये इवेंट लिसनर हम लगा रहे हैं अपने button पे, ठीक है। एंड then हम चेक कर रहे हैं कि अगर करंट थीम, अच्छा button को डायरेक्टली हम लोग यहाँ पे सेट कर रहे हैं, तो क्या हम क्या हम इसको अब हटा सकते हैं क्या? हम्म, इसको हटा सकते हैं, let's see, क्योंकि ऑलरेडी हमारे पास चेंज थीम जब हम कॉल करेंगे तो चेंज पेज कॉल ही हो रहा है जो ऑलरेडी हमारे टेक्स्ट button टेक्स्ट को चेंज कर देगा, तो मुझे लगता नहीं इस चीज़ की ज़रूरत है। हाँ बिल्कुल सही, यस परफेक्ट, ठीक है। सो ये जो हमारा चेंज पेज थीम वाला मेथड है, दो मेथड हो गए क्या, चेंज पेज थीम नहीं, एक चेंज थीम मेथड है जो क्या कर रहा है, पहले पेज के थीम को चेंज कर रहा है, then button में लिसनर लगा रहा है, लिसनर क्या कर रहा है, ओल्ड थीम को रख रहा है पहले, देन थीम को चेंज कर दे रहा है, अगर dark है तो light, light है तो dark, एंड अगेन थीम या पेज चेंज पेज थीम को कॉल कर ले रहा है, चेंज पेज थीम पेज को, पेज के थीम को चेंज कर दे रहा है। नेक्स्ट पेज जो चेंज, पेज का जो थीम चेंज हो रहा है या चेंज पेज थीम जो चेंज कर रहा है, साथ ही साथ में जो थीम आप इसको पास कर रहे हो ये डेटा आपके लोकल सिस्टम में डेटा को सेव भी कर दे रहा है। सो ये पूरी कहानी है कैसे हम एक्चुअली पेज के थीम को चेंज करेंगे। This is it. तो ये हमारा यहाँ से कोड है इसका, change change theme work and end of change theme work, ठीक है, end of page change theme. एक चीज़ हमें यहाँ पे और करनी पड़ेगी गाइस, जो हम इनिशियल लोडिंग कर रहे हैं, जैसे फॉर एग्जांपल हम लोग ये इनिशियल लोडिंग कर रहे हैं, ये तो कुछ फंक्शंस हैं हमारे, ये फंक्शन है, ये फंक्शन है, ये फंक्शन है, इन फंक्शन को जब हम कॉल करेंगे तभी कॉल होगा। बट ये जो चेंज थीम वाला मेथड है इसको हम तब कॉल करें जब हमारा विंडो लोड हो, ठीक है। सो इसके लिए हम गूगल पे आते हैं, कुछ उठाओ, यहाँ पे लिखेंगे J S to call function when document loaded, and यहाँ से हम उठा लेंगे, ठीक है, ये दस साल पहले का है भाई, हम्म ठीक है। सो गीक्स फॉर गीक्स पे I hope मिल जाए, ठीक है। Okay so let's find out, और देखते हैं। ओके सो हम यहाँ पे विंडो पे लगा सकते हैं या document dot add event listener DOM content loaded, ये भी यूज़ कर सकते हैं, एंड साथ साथ में विंडो पे भी आप यूज़ कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे देखो, a modern JavaScript the most common way to run the code after loading the page is by listening to the document object DOM content loaded event. इस इवेंट को हम लोग लिसन करके सारा काम कर सकते हैं, ठीक है। या फिर हम लोग the window load event is fired when the entire page is loaded including all the dependent resources like style sheet, script, iframe and images. तो हम लोग ये भी यूज़ कर सकते हैं, window dot add event listener और लोड यूज़ कर सकते हैं। इसमें से कोई भी यूज़ कर लो, मैं यूज़ कर लेता हूँ document, document dot add event listener, ये वाला लिसनर हम लगाएंगे। चलो भाई लगाते हैं यहाँ पे। तो हम क्या करते हैं यार, यहाँ पे हम लगाएंगे document dot add event listener and DOM content loaded, perfect, ये वाला लिसनर हमने लगा दिया। एंड ये जो थीम चेंज है ये तभी कॉल करेंगे जब हमारा कंटेंट परफेक्टली लोड हो जाएगा। अब आई थिंक हमारा काम हो चुका है एंड हम यहाँ पे आते हैं, रिफ्रेश करते हैं तो हमारा परफेक्ट काम होगा। ठीक है, परफेक्ट हमारा काम होगा। ओके, सो आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा इस कैसे हम लोग थीम चेंज को इम्प्लीमेंट करते हैं। dark थीम यहाँ से कर सकते हैं। थोड़ा सा हम इस button को और कस्टमाइज़ कर सकते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल हम नए बार में आते हैं, button के ऊपर आते हैं, आपने जो राउंडेड वगैरह लगा रखा है यहाँ पे हम राउंडेड एल जी भी यूज़ कर सकते हैं, ये थोड़ा सा ज़्यादा राउंडेड कर देगा। इस button को आप अपने हिसाब से पूरी तरीके से कस्टमाइज़ कर सकते हो। एंड यस, हेयर व्यू हमारा dark थीम और light थीम प्रॉपरली चल रहा है। नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम लोग डिज़ाइन करते हैं अपना लॉगिन पेज, जहाँ पे हम लोग पेज लॉगिन की इन्फॉर्मेशन लेंगे, साथ ही साथ में हम साइन अप डिज़ाइन करते हैं जहाँ पे हम साइन अप की इन्फॉर्मेशन लेंगे। चलो भाई, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर।